कितने अच्छे हो, ओ पापा तुम कितने अच्छे हो, ओ पापा तुम कितने अच्छे हो।
चुप! परेशान हो गया हूँ इस बिट्टू से। <laughs> ऊपर वाला ऐसी औलाद किसी को ना दे। तेरे जैसा बेटा होने से अच्छा तो मेरी बेटी होती अच्छा होता, कम से कम मेरा कहना तो मानती। ये तो साला सुनता ही नहीं है। हा? घूर घूर के क्या देख रहा है? जा पढ़ाई कर, पढ़ाई कर।
मैं अभी आता हूँ।
कहाँ जा रहा है, है? मैंने कहा पढ़ाई कर। बिगाड़ दिया तूने बिट्टू को, समझा नहीं सकती है?
खुद ही समझा लिया करो, हैं? सब काम मैं ही करूं, कभी झाड़ू लगाऊं, कभी पोछा लगाऊं, कभी बच्चों को संभालूं, कभी तुम्हारी किचकिच किचकिच सुनो, हैं? सब काम मैं ही करूं। परेशान हो गई हूँ तुम्हें देखकर, जब से शादी की है परेशान हो गई हूँ। इससे अच्छा तो मैं किसी।
चुप! अपना मुंह बंद कर, मैं तेरा मुंह तोड़ दूंगा। अब मुंह मत चलाना। चुप!
अरे देखो देखो पगला गया है, मैं कैसा लग रहा हूँ।
अबे ये साड़ी क्यों पहन ली है? पागल हो गया है क्या? है?
आपने ही तो बोला बेटे से अच्छा बेटियां होती हैं। मैं साड़ी पहनकर बेटे से बेटी बन गया। अब मैं रोज घर में लड़कियों के कपड़े पहनूंगा, साड़ी पहनूंगा।
साड़ी पहनकर कोई बेटे से बेटी नहीं बन जाता है। कौन समझाए इस पागल को? <laughs> ए, पागल हो गया है ये। ए, किस बबाल को पैदा कर दिया है तूने? <laughs> इसने परेशान कर दिया है मुझे, मेरा जीना मुश्किल कर दिया है इसने। <laughs> मुझे कोई प्यार नहीं करता है, मुझे कोई प्यार नहीं करता है। जब मैं बेटा था तो परेशानी, अब मैं बेटी हो गया हूँ तो परेशानी। मुझे कोई प्यार नहीं करता है, कोई प्यार नहीं करता है, कोई प्यार नहीं करता है।
क्यों परेशान कर रहे हो मेरे बेटे को, हैं?
हाँ हाँ मैं परेशान कर रहा हूँ, ये तो कुछ करता ही नहीं है, ये तो बहुत अच्छा है, इसके जैसा बेटा दुनिया में कोई है ही नहीं, इसके जैसा बेटा कोई नहीं है दुनिया में। <laughs> कितना प्यारा बेटा है मेरा, परेशान हो गया हूँ। <laughs> ये औरत परेशान करती है, ये भी परेशान करता है। <laughs>
दोस्तों आगे क्या होगा अगले वीडियो में देख लेना, प्लीज प्लीज दोस्तों। दोस्तों cs bisht vines में 10 मिलियन सब्सक्राइबर्स हो गए हैं। सभी 10 मिलियन सब्सक्राइबर्स को बहुत बहुत धन्यवाद। <laughs> दोस्तों आप सोच रहे होंगे मैं इतने दिन तक कहाँ था। क्या बताऊं दोस्तों, मेरे घर वाले मुझे देखकर परेशान हो गए हैं। फिर मेरे पापा बोले चल बेटा तेरी शादी कर देते हैं। मैंने कहा ठीक है कर दो। <laughs> मैं तो खुश। मैं और मेरे पापा लड़की वालों के घर गए। अरे लड़की देखने।
<laughs> मैं, मेरे पापा, लड़की, लड़की के घर वाले बैठे थे। लड़की के घर वालों को मैं पसंद आ गया, बोल रहे थे बस यही लड़का चाहिए था। फिर क्या था, शादी तय हो गई। लड़की वालों ने कहा जाओ लड़की और लड़का अकेले में कुछ बात कर लो। फिर मैं और लड़की एक कमरे में चले गए। अब लड़की मुझे देख ही रही, मैं लड़की को देखता रहा। क्या बताऊं, मैंने सोचा लड़की बात करेगी, लड़की ने सोचा पहले मैं बात करूंगा, मैं क्यों करता, मैं तो उसे देखा था। मुझे लड़की बहुत पसंद आ गई। फिर बहुत देर बाद लड़की बोली, भैया आप कितने भाई बहन हो? <laughs> क्या बताऊं दोस्तों, मैंने कहा पहले पांच भाई बहन थे, अब तुझे मिला के छह हो गए हैं। क्या करता दोस्तों, रक्षाबंधन था, राखी बांध कर आ गया। <laughs> ऐसा है दोस्तों मेरे साथ। चलो फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। <laughs>